है गाईज असलाम अलेकुम से स्रकाल योप आप से बहुत अच्छ हो गया हम भी बहुत अच्छ है मैं हूरानिया और आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रेक्शन तो हम आगे आपके लिए लिए लेका इस वीडियो का टाइटल है अच्छ है ट्रांस कपल बलेस्ट बेबी इन केरला अफस्ट इन इंडिया और श्पर जाखिर रहा है का जबाब वह भी देखिंगे तो हम लोग भी लांस तक जरुए इंडिया मैं मतलब जो ट्रांस जेंडर है वो प्रेग्निंट हुआ है ठीक है और बहुत जादे यह वारल लोग जादे यह वीडियो और मैं इसको रुप में देखा था ठीक है फिर इसको बीडियो आया तो बीडियो पर एक्षंदेरेग से हम अपने अपको रोग निसके क्या बोले टोक्तर यहां पर बेर चांपर वेंट एंडियों स्टर्ट इंडियों जाटे बिना किस टामें the couple confirmed that the newborn is in good health the couple 21-year-old Zia Paval and 23-year-old Zahad paused their hormone treatments in order to start a family according to estimates india has over 2 million transgender people in 2014 india's supreme court made a ruling that they have equal rights to other people but many still face prejudice and struggle to access education and health care अज़ीन फित्रत सलीमा कभी बुराई बेहयाई को न तो कुबूल करती है और नहीं पसंद करती है बलके इन से बाद रहने और तर्क करने की तल्कीन करती है दीन इसलाम नहायद आली और पाकीजा मजभ है जो अखलाक, आला सिफात और अंदा करदार की तालीम देता है और जिस्मानी, रोहानी, कल्बी और फिक्वी महारत के जरिए एक साले और बाहया मौशरा तश्कील देता है अफ़त औ हया को जुजव एमान तरार देता है और किसी सूरत में बेहयाई, बेहरारवी और फाहशो मुनकरात को बरदाश्ट नहीं करता बलके इसके मुर्तकबीन को सख्त सख्त सजा तजवीज करता है ताके ये नसल इनसानी पाकीजा जिन्दगी गुजारे नाजरीन इसलाम में हम जिन्स परस्ती एक गुनाह कबीरा है मगर लोग इस पर अब बात करना शुरू हो गए है और ये इसी चीज़ के निशानी है कि पहले लोग किसी चीज़ को बुरा समझते हैं फिर उसके बारे में बाते शुरू होती हैं और बाद में उसको अपना लिया जाता है हमें दौा यही करनी चाहिए कि मुस्लमानों में ये बेहयाई न पहले नाजरीन एक लड़की ने डॉक्टर जाकर नाइक से सवाल किया कि मैं LGBT के बारे में जानना चाहती हूँ कि इसलाम इस बारे में क्या कहता है मुझे लगता है कि हमें लोगों को उनकी अपने पार्टनर्स की तरजिहात के बावजूद कुबूल करना चाहिए मुझे पता है कि इसलाम इस चीज़ की इजासत नहीं देता हाई मैं जान्से है कि इसलाम इसलाम आसे अपने इसलाम्स हु कि हमें रदे इसलाम करना तरह फोर的 गिसलाम करने इसलाम करना चाहिए मैं उaren हम एक्सपेल cultivation में इसलाम मैं Зबुकत है Perह skills इसलाम मैं है डॉक्टर जाकर नाइक ने सवाल के जवाब देते हुए कहा कि अल्लह कुरान में फर्माता है कि तुम मर्दों को औरतों पर तरजी देते हूं हम जिस परस्ती इसलाम में हराम है इस बारे में एक आर्टिकल कुछ साल पहले शाय हुआ था जिसके मताबिक हम जिस परस्ती जेनेटिक थी यानि जिन्याती तोर पर पैदा होती है जब ये आर्टिकल मन्जिर्याम पर आया तो लोगों ने मुझसे बूचा कि अगर हम जिस परस्ती जन्याती है तो हम इस शक्स को मौरद इलजाम नहीं ठहरा सकते जो हम जिस परस्त है ये तो लाकी तरफ से है बात में पता चला कि जिस शक्स ने ये आर्टिकल लिखा था वो खुद हम जिस परस्त था डॉक्टर साकर नाइक ने बताया कि जब कोई शक्स हराम जिन्सी तालुकात बनाता है यानि अपनी बीवी के इलावा बाहर भी मुमारता है उसको यादत हो जाती है कि बार बार जिन्सी तालुकात काईम करे और फिर एक वक्त आता है कि वो मुतमईन नहीं होता और मजीद वहश ख्यालात उसके दमाग में आते जाते हैं और वो नई नई चीजें सोचने लगता है डॉक्टर साहब ने बताया कि मगरिब में हम जिस परस्ती आम हो चुकी है वो औरत की अजादी के नाम पर जिसम की नुमाईश करते हैं मगरिब जो औरत को अजादी देने की बात करता है असल मैं उसने औरत को एक नुमाईशी चीज़ बना कर रख दिया और वो इसको आर्ट और कल्चर का नाम देते हैं मुट साइकल के श्तहार में वो हमेशे औरत को दिखाते हैं मगर हकीकत में ज्यादा औरते मोट साइकल चलाती ही नहीं मुझे BMW के एक इश्तहार के बारे में बताया गया कि गाड़ी के इश्तहार में बिकनी पहन कर एक खातून खड़ी है और लिखा आता है कि इसको टेस्ट ड्राइव करें तो वो बहनों माओं को बेश रहे हैं और कह रहे हैं कि खवातीन आजाद हैं you have advertisement in a motorbike advertisement invariably there's a woman now how many women ride motorcycle but you see a woman in that why and I was told of a very famous ad of BMW I was told in front of the BMW car a woman is standing in a bikini and the ad reads let's drive her now who the girl or the car so they're selling their daughters they are selling their mothers and they're saying their women are liberated ڈاکٹر زاکر نائک نے بتایا کہ اگر آپ کو جنسی تعلقات رکھنے کی خواہش ہے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ شادی کر لیں امریکہ نہیں مانتا کہ اسلام میں چار شادیوں کی اجازت ٹھیک ہے مگر امریکی عداد و شمار کے مطابق ایک امریکی شادی سے پہلے آٹھ مختلف لوگوں کے ساتھ جنسی تعلقات رکھتا ہے تو وہ خالق کے قبرین کو دھتکار کر اپنی نسوائی کا باعث بن رہے ہیں امریکی عداد و شمار کے مطابق ہر بارہ امریکیوں میں سے ایک نے انسسٹ کیا ہوتا ہے یعنی اپنے ہی خاندان سے کسی کے ساتھ زنا وہ سیدے راستے سے اتنے بھٹک چکے ہیں کہ وہ نت نئی چیزیں کرنا چاہتے ہیں تو جب وہ خواتین کے ساتھ تو انلقات بنا کر اکتا جاتے ہیں تو ہم جنس پرستی پر اتر آتے ہیں یہ جنیاتی نہیں بلکہ نفسانی خواہشات کا ایک نتیجہ ہے ڈاکٹر زاکر نائک نے بتایا کہ کینیڈا میں پہلی بار 1996 میں گیا اور میں نے دیکھا کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کو چوم رہا ہے اور بعد میں کینیڈا نے ہم جنس پرستی کی شادیوں کی اجازت دے دی سائیکالوجی کے ماہرین ہمیں بتاتے ہیں کہ جس شخص نے صرف ایک ہی خاتون کے ساتھ جنسی تعلقات بنائے ہوں وہ سب سے بہترین شادی شدہ زندگی گسارتا ہے آپ نومل چیزوں سے دور جاتے ہیں تو ایسے کام شروع کر دیتے ہیں ڈاکٹر صاحب نے اپنی بات اس دو پیغام کے ساتھ ختم کی کہ اسلام میں لیسبین گے ہومو سیکشولیٹی سب کچھ حرام ہے یہ ہے کہ کچھ حرام ہے کہ آپ کے جانسی طریق پر کریں گے چیزوں سے دور جمعیام ہے صرف ایک ہمارے کی تعلقات کرنے کا دوریٹیز میں آدم ہے اسلام سے زندگی مجھے ان کے ساتھ ختم کی طور پر برزرس کے باتھ ختم کی کچھ یک سیکسی پر دوریٹیز میں آپ کو ایک ختم کی طریقی پرنت میں ادھا ہے so they are disregarding the law of the creator do you know according to american statistics every 12th person you meet has committed incest incest means having sexual relationship brother and sister son and mother father and daughter it's absolutely nonsense because they get so open etc they deviate from the natural path so they want things which are different so when they get so much used to it having heterosexuality they start homosexuality it is not genetic it is based on the thing which you do unnatural things psychologically you so if you stop this deviation from the path which is given guidance in the quran and the other religions what you realize this will stop and i remember i'd been to canada in 1996 first time a man kissing a man and canada has legalized marriage of gays now all this is coming because they're deviating from the truth and today psychologists tell us that a person who has no extramarital sex enjoys the best married life you deviate from your normal things and this is what happens so that's the reason if you follow the commandment of almighty god all these things will not happen therefore in islam homosexuality gay, gay, lisbonism everything is primated and this is what happens so that's the reason why you are not going to be able to do it in the comments section जरूर कमेंट बोक्स अपनी राये देना और अगर आप इस वीडियो पर नी होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना इन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नाटिफिकेशन और पर साइट कर लेना मिलते नेक्स वीडियो में तब तक ले बाए और लब विकेश्ट